नमस्कार दोस्तों, आज से प्राचीन इतिहास के सारे objective questions की सीरीज शुरू हो रही है, जिसमें आज हम लोग हड़प्पा और सिंधु सभ्यता से सारे प्रश्न देखेंगे जिनसे हमारे परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। सही उत्तर होगा दोस्तों इसका ऑप्शन बी, 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो दोस्तों सही उत्तर है इसका ऑप्शन डी, ग्रीक की सभ्यता। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। सिंध और बलूचिस्तान जो इस टाइम अभी पाकिस्तान में हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? तो पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंधु और बलूचिस्तान। ऑप्शन डी सही होगा इसका। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले थे? तो सही उत्तर होगा दोस्तों इसका ऑप्शन ए, सुरकोटदा में मिले थे। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो सही उत्तर है दोस्तों इसका राजस्थान में है। ऑप्शन ए सही होगा। अगला है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुहरों के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? तो सही उत्तर है इसका ऑप्शन ए, सेल खड़ी में। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, कांस्य युग की थी। अगला है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन ए, व्यापार था। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे? तो सही उत्तर है इसका ऑप्शन बी, शहरी थे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के घर किसके बनाए जाते थे? तो ईंटों से बनाए जाते थे। जैसा कि अभी हमारे हमारे लोगों का घर बनता है, वैसे सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का घर बनता था। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, ईंट से बनाए जाते थे। अगला प्रश्न है, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन सी, कपास के। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, दयाराम साहनी।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा था? तो लोथल था। सही उत्तर ऑप्शन बी होगा दोस्तों। अगला प्रश्न है, पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई? तो यह खोज हुई थी लोथल में। ऑप्शन डी सही होगा इसका। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न होगा दोस्तों आप लोगों के लिए, हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? तो दोस्तों सही उत्तर है इसका विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक। ऑप्शन बी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो हड़प्पा सभ्यता है। ऑप्शन ए सही होगा इसका। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो दोस्तों किस वर्ष में हुई थी? 1921 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन डी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? तो उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया। ऑप्शन सी सही है इसका। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी। तो क्या थी सामाजिक पद्धति? चार ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों, चारों ऑप्शन देख के बताइएगा। ऑप्शन ए सही होगा, उचित समतावादी। अगला प्रश्न है, सिंध का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया? तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, मोहनजोदड़ो को कहा गया। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो दोस्तों ऑप्शन देख के बताइएगा कौन सा उत्तर सही होगा। ऑप्शन सी सही होगा, त्रिभुजाकार आकार का था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कहाँ से मिला है? कालीबंगा से मिला है। ऑप्शन सी सही होगा इसका। और बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? तो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, कालीबंगा से मिला है। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? सही उत्तर है सिंध में स्थित है, जो कि इस टाइम पाकिस्तान में है। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में बृहत स्नानागार स्नानागार पाया गया है। तो कहाँ पाया गया है? मोहनजोदड़ो में पाया गया है। ऑप्शन ए सही होगा इसका।
अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? तो आद्य शिव की मिलती है। ऑप्शन ए सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल गुजरात में था? तो गुजरात में कौन था? लोथल लोथल है। ऑप्शन डी सही होगा इसका। अगला है, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम है। तो मृतकों का टीला, mound of dead. Option D सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम है। तो क्या प्रचलित नाम है हड़प्पा सभ्यता का? सिंधु घाटी की सभ्यता। ऑप्शन सी सही है इसका। अगला प्रश्न है, सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्णन हुआ है? सही उत्तर है ऑप्शन सी, बैल का। अगला प्रश्न है दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, जिससे आप लोगों को डेली इस महत्वपूर्ण सीरीज़ की वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता जानी जाती है। सही उत्तर है ऑप्शन ए, अपने नगर नियोजन के लिए। ऑप्शन ए सही होगा इसका। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, लोथल। अगला प्रश्न है, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, हड़प्पा था। अगला प्रश्न है, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। तो कहाँ मिलते हैं? हड़प्पा संस्कृति में मिलते हैं। ऑप्शन ए सही है इसका। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो लोग लोहे से परिचित थे। ये कथन असत्य है क्योंकि उस टाइम लोग लोहे से परिचित नहीं थे। ऑप्शन डी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, मांडा किस नदी के किनारे स्थित था? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, चेनाब नदी के किनारे स्थित था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ पंजाब किस नदी के किनारे स्थित था? तो सतलज नदी के किनारे स्थित था। ऑप्शन बी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। कहाँ पता चलता है? धौलावीरा में पता चलता है। ऑप्शन ए सही होगा इसका।
अगला प्रश्न है, हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? सही उत्तर है लाल रंग का, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? तो आद्य ऐतिहासिक काल, जिसे हम लोग प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड भी बोलते हैं, ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? तो किस स्थल से मिले हैं दोस्तों? मोहनजोदड़ो में, ऑप्शन डी सही होगा इसका। सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीय का नाम जुड़ा है वे हैं, तो कौन कौन है? दयाराम साहनी एवं राखाल दास बनर्जी, ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी? सौराष्ट्र में, ऑप्शन सी सही है इसका। अगला है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे? तो सर जॉन मार्शल थे, ऑप्शन बी सही है इसका। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस पशु की आकृति जो मुहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यता के मध्य व्यापारिक संबंध थे? तो कौन सा पशु था? बैल था, ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, मातृ शक्ति में विश्वास रखते थे, ऑप्शन डी सही है। अगला है, निम्नलिखित में से, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? तो सही उत्तर होगा दोस्तों इसका ऑप्शन डी, कोट दीजी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती थी? तो विशाल स्नानागार मानी जाती थी, ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, हड़प्पाकालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? तो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, ग्रिड पद्धति में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पशुओं में से किस एक हड़प्पा सभ्यता में पाई मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण या अंकन नहीं हुआ था? तो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, शेर का। अगला प्रश्न है, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? तो लोहा से परिचित नहीं थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थल से युगल शवाधान द्विशव संस्कार डबल ब्यूरियल का प्रमाण मिला है? तो कहाँ से मिला है? लोथल से मिला है। ऑप्शन सी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग किस नाम से पुकारा करते थे? तो सही उत्तर होगा दोस्तों इसका ऑप्शन ए, सिंडन। अगला प्रश्न है, हड़प्पा के काल में, हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो दैमाबाद से प्राप्त हुआ है। ऑप्शन सी सही है। अगला प्रश्न है, हड़प्पावासी लाजवर्द लैपिस लुली, हड़प्पावासी लाज, लाजवर्द लैपिस लजुली भवन निर्माण की सामग्री का आयात कहाँ से करते थे? तो दोस्तों सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन ए, हिंदुकुश क्षेत्र के बन, बद, ऑप्शन ए सही होगा, हिंदू क्षेत्र के बदख्शां से करते थे। ऑप्शन ए सही है इसका, याद रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है, अफगानिस्तान सिंध स्थित सिंधु सभ्यता से संबंधित स्थल है। तो ऑप्शन सी सही होगा, ए एवं बी दोनों, मुंडीगाक और सुरतोरगोई। अगला प्रश्न है, कौन कौन से नगर सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर थे? तो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, लोथल एवं सुतकागेंडर, अल्लाहदीनो एवं बालाकोट और कुंतसा, कुंतासी। ऑप्शन डी सही होगा, इनमें से सभी थे। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव आद्य शिव मुहर में किन किन जानवरों का अंकन हुआ है? तो ऑप्शन डी सही होगा इसका, इनमें से सभी, व्याघ्र एवं हाथी और गैंडा एवं भैंसा और हिरण का। तो ऑप्शन डी सही है दोस्तों इसका, इनमें से सभी जानवरों का अंकन हुआ है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री का कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? तो दोस्तों सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन ए, मोहनजोदड़ो से। अगला प्रश्न है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर्ति प्राप्त हुई है? तो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, मोहनजोदड़ो से। अगला प्रश्न है, किस किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजे के निशान मिले हैं? तो सही उत्तर होगा चुनहुदड़ों से, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, किस हड़प्पा कालीन स्थल से प्राप्त जार पर चोंच में मछली दबाए चिड़िया एवं पेड़ के नीचे खड़ी लोमड़ी का चित्रांकन मिलता है, जो पंचतंत्र के लोमड़ी की कहानी के सादृश्य हैं? तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, लोथल में। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रोत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई? तो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, गुजरात में हुई। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल हड़प्पा कालीन लोगों का मुख्य खाद्यान्न नहीं था? तो चावल नहीं था, ऑप्शन सी सही होगा। बढ़ते हैं अगला अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो लोहा की नहीं हुई है। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न है, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? तो शेर के नहीं हुए हैं, ऑप्शन ए सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, चुनहुदड़ों के उत्खनन का निर्देशन किसने किया था? तो दोस्तों जे एच मैके ने किया था, ऑप्शन ए सही होगा इसका। बढ़ते हैं अगले और अंतिम प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? तो कौन सा नहीं है? सोहगौरा नहीं है, ऑप्शन सी सही होगा इसका। दोस्तों हड़प्पा सिंधु सभ्यता के सारे प्रश्न यहीं पर खत्म होते हैं और प्राचीन इतिहास के इस सीरीज में कल हम लोग वैदिक संस्कृति के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। तो दोस्तों धन्यवाद।